ठीक है ना, DM कर देना मुझे, राजू, इंस्टा पर DM करना मुझे मैं देख लूँगा, है ना, ज़रो DM करना, जी हाँ, इंस्टा पर मुझे DM करना, मुझे इंस्टा पर अब DM करोगे, आखिर ये DM है क्या, हर एक यूटिबर बोलते रहते हैं कि DM करो, DM करो, मुझे DM करो, DM कर होता क्या है पैदा क्या है और हम लोग इसे इस्टा पर कैसे डियम कर सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि डियम का फुर्फरम होता क्या है तो डियम का फुर्फरम होता है डियरेक्ट मैसेज जी हाँ डियरेक्ट मैसेज हम किसी को भी डियरेक्ट मैसे करते हैं इंस्टा पर उसे कहते हैं DM तो उसे करते कैसे हैं कहां से करना पड़ता है इस्टा पर जाने के बाद अगर मैं किसी बड़े यूटोगर के ले लूँ तो वो हमेशा बोलते रहते हैं कि मुझे DM करते मैं उसे देखूंगा और आपको को reply कर दूंगा है ना तो अगर हम लोग चाहें अगर मैं चाहूं कि किसी को भी DM करूँ तो क्या वो reply करेंगे यह ऐसी होता है तो एक बाट चलिए दिखते हैं ट्राइ करते हैं कि हम लोग DM कैसे करते हैं ठीक है और करके देखेंगे अगर reply आता है इस्टाग्राम को open करने के बाद मैं मेरा first screen आपको दीख चुका है और मैं अब किसी को भी DM करना चाहता हूँ जैसे कि मैं Manoj Deo को करना चाहता हूँ DM करना चाहता हूँ मतलब direct message करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर search करूँगा Manoj Deo मतलब मतलब Manoj भाई को मैंने एक message लिखा था कि हलो मनोज भाई I am your big fan and love you करके एक message दिखा और आप simply यहाँ से send कर देंगे send करने के बार ये मनोज भाई पार directly message चला जाएगा अगर वो चाहें तो reply कर सकते हैं वरना नहीं भी कर सकते हैं तो दोस्तों वो YouTuber पर depend है कि वो कौन सा YouTuber है आपके response करता है या नहीं करता है diet message आपने भेज दिया है पर जा चुका है पर DM ऐसा ही होता है दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको DM करने आ चुका है और अगर आपके चैनल पर नए हो तो प्लीज सस्क्राइब कर लो और एक लाइक कर दो और जिससे मेरी motivation बढ़ जाए और मैं इस ताइब की वीडियो हमेशा बनाते रहता हूं हमेशा अपडेट करते रहता हूं तो आप बेल आइकन को भी दबा ले जिससे आपको हर एक notification हमारी वीडियो की मिल सके और सबसे पहले आप हमारी वीडियो को देख पाऊं तो फिर हम चलते हैं और मिलते हैं ने वनियों पतक है जैन जै भारत